Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Start करते हैं सेकंड यूनिट, जिसमें हम बात करेंगे विद्यालय पाठचर्या में सामाजिक विज्ञान के बारे में। ठीक है, सामाजिक विज्ञान का किस तरह से विकास हुआ है, किस तरह से ये हमारे करिकुलम में इंक्लूड हुआ, बीच में कुछ महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं उनके भी नाम आने वाले हैं जिनके बारे में छोटे मोटे स्टेटमेंट जो हमें याद रखना है। तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको कुछ अपडेट्स मिलते रहें। और इसका PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप PDF डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। उपनिवेशिक शासकों ने इस प्रकार पाठ्यक्रम का निर्माण किया जो कि उन्हें अंग्रेजों को तथा कुछ भारतीयों को भारत और इसके लोगों की कार्य प्रणाली का ज्ञान प्रदान कर सके, जिससे कि लोग औपनिवेशिक सरकार में कुशल अधिकारी और लिपिक बन सकें। देखिए, औपनिवेशिक शासक जो थे उन शासकों ने सोशल साइंस का जो syllabus था या जो करिकुलम था वो इस तरह से डेवलप करा कि जो लोग उन्हें को पढ़ रहे हैं उनको पढ़ने के बाद वे कुशल अधिकारी बन सके, यानी कि अफसर बन सके और एक लिपिक बन सके, जैसे अपन बोलते हैं क्लर्क वगैरह जो होते हैं, यहाँ तक यहाँ तक लोग पहुँच सके। ठीक है, ये था उपनिवेशिक परंपराएं और राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य। अब बात कर लेते हैं हम इसके बारे में। भारत में औपनिवेशिक काल ने सामाजिक विज्ञान पाठचर्या के रूप में बहुत योगदान दिया है। औपनिवेशिक जो काल था उस काल में पाठचर्या हम कह सकते हैं सामाजिक विज्ञान में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है, इसका जो syllabus है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है। इतिहास लेखन की परंपरा भारत में थी नहीं, ये अंग्रेज ही आए थे जिन्होंने भारत का सबसे पहले इतिहास लिखा है और उन्हीं से ये जुड़ा हुआ है, और उन्होंने ही सबसे पहले भारत की जनगणना वगैरह ये सारा काम अंग्रेजों के द्वारा ही किया गया था। आगे बात करें ब्रिटिश सरकार, सॉरी ब्रिटिश इतिहासकार H C Wells, H C Wells लिखते हैं कि इतिहास के दसियों हजारों राजाओं के नाम के मध्य अशोक महान राजा का नाम एक सितारे की तरह चमकता है। बहुत सारे राजा हैं लेकिन उनमें सबसे महान राजा कौन था? अशोक था। इसके बारे में एक लाइन और लिखी हुई है यहाँ पर कि ईश्वर का प्यारा राजा पियादसी, जो अशोक का एक नाम प्रियदर्शी भी था। ठीक है, प्रियदर्शी भी था, प्रियदर्शी मतलब ईश्वर का प्यारा। तो पहचान राजा अशोक के रूप में स्पष्ट हुई। आगे हम बात करेंगे एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में योगदान आज भली प्रकार से जाना जाता है। तो हम ये कह सकते हैं कि भारत के इतिहास के निर्माण में योगदान किस किस ने दिया है? अंग्रेजों ने दिया है, वेल्स का जो एक स्टेटमेंट आया वहाँ पर भी हमें इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। साथ में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल जो थी इसका भी भारत के इतिहास में योगदान रहा, उसके इतिहास को निर्माण करने में इनका योगदान रहा। आगे बात करेंगे कि भारत के प्रथम लिखित विस्तृत इतिहास का श्रेय जेम्स मिल को जाता है। ये फैक्चुअल क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी हो सकते हैं कि भारत का सबसे पहला लिखित इतिहास किसके द्वारा लिखा गया, किसने भारत की हिस्ट्री को सबसे तेरे अच्छे तरीके से लिखा, बिल्कुल डिटेल में लिखा, तो जेम्स मिल ने लिखा है। ठीक है, उन्होंने काफ़ी भारत भ्रमण नहीं किया गया था और इन्होंने मतलब इतिहास लेखन के कार्य में उन्हें विचारों में अधिक निष्पक्ष बनाया। उन्होंने ज़्यादा भेदभाव नहीं करा था, निष्पक्षता के साथ जो सही है वो लिख दिया था, ठीक है। तो विलियम जेम्स ने लिखा था। इनका कार्य प्रारंभ हुआ था the history of British India से। इस, ये जो इनकी बुक है जो प्रकाशित हुई इनकी, इसके, इसमें इन सब के बारे में लिखा हुआ था, भारत के इतिहास के बारे में। आपको याद रखना है कि जेम्स मिल ने सबसे पहले भारत का इतिहास लिखा विस्तृत रूप से, और ये उनकी बुक हो जाएगी the history of British India. इसके अलावा और भी बहुत सारी हैं, लेकिन इतनी सारी हमें याद करने की जरूरत नहीं है, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसे हमें याद करना है। आगे हम बढ़ेंगे। सर्वप्रथम जनगणना 1872 में कराई गई, इसके बाद 1881 में हुई और अठारह सौ इक्यासी के बाद प्रत्येक 10 वर्ष के बाद जनगणना होने लगी। अब जनगणना कब होना था? 2021 में होना था, लेकिन हो ही नहीं पाई कोरोना की वजह से। 1857 में एक के बाद एक शीघ्र ही प्रथम तीन विश्वविद्यालय खुले, एक आपका बॉम्बे में खुला, फिर एक, एक कोलकाता में और एक चेन्नई में, याद रखिएगा ये। राष्ट्रीय विकल्प है the nationalist nationalist alternative. Nationalist alternative क्या? देखो नेशनलिस्ट हम बोलते हैं राष्ट्रवादी। राष्ट्रवादी मतलब कि जो अपने राष्ट्र के बारे में सोचते हैं, अपने राष्ट्र को लेकर सीरियस होते हैं, इस तरह के आप बोल सकते हैं, जो अपने देश के बारे में ज़्यादा सोच रहे होते हैं। स्वामी विवेकानंद ने भारत के इतिहास के बारे में लिखा था कि स्वामी विवेकानंद भारत का इतिहास भारतीय दृष्टि से लिखे जाने के विचार पर बल देने वाले प्रथम व्यक्ति थे। इन्होंने बोला कि भारत का इतिहास लिख रहे हो तो भारतीयों की दृष्टि से लिखा जाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम लोग राष्ट्रवादी यह महसूस करते हैं और बात सही भी है कि ब्रिटिश लेखक भारत में विदेशी घुसपैठ, सामाजिक व्यवस्था में नकारात्मक तत्व जैसे वर्ण व्यवस्था, छुआछूत, अछूत, अभिजात वर्ग के बौद्धिक प्रपंच, संस्कृत के प्रयोग आदि का अनावश्यक रूप से अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन कर रहे थे। इससे हो रहा था कि हमारे मन में हमारे ही राष्ट्र के बारे में हीन भावनाएं पैदा हो रही थी और हो भी रही हैं, ठीक है। अगर हम कोई भी बुक्स वगैरह पढ़ रहे होते हैं हिस्ट्री में, जब भी हम जाते हैं तो हमें ऐसा ही लगता है कि हमारा देश में लोग सबसे बेकार थे या फिर छुआछूत इतना ज़्यादा बड़ा हुआ था जो नहीं होना चाहिए था। ऐसा लगता है सब कुछ गलत होता था उस टाइम पर। तो इतिहास को ही इस तरह से हमारे सामने प्रेजेंट किया गया कि हमें ऐसा लगता है जब हमारे देश का इतिहास हम पढ़ते हैं सब कुछ गलत ही गलत हो रहा था उस टाइम पे, कुछ भी सही था ही नहीं, इस तरह का। राष्ट्रवादी चाहते हैं कि वे राष्ट्रीय इतिहास की इन उद्देश्यों को ध्यान में रखें, जैसे कि राष्ट्र की नैतिकता, मूल्यों और परंपराओं पर पकड़ जो कि राष्ट्रीय छवि को प्रोत्साहित करे। इन चीज़ों को इन्वॉल्व किया जाना चाहिए था ताकि हमें हमारे राष्ट्र के ऊपर गर्व हो। बंकिम चंद्र चटर्जी यद्यपि औपनिवेशिक शासन के अधिकारी में थे, ने भारत के धार्मिक और सांस्कृतिक पुनरुत्थान पर बल दी। उनका वंदे मातरम पूरे भारतीय राष्ट्रवाद को एकत्रित कर देता है। यहाँ पर इतना पॉइंट इंपॉर्टेंट है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने क्या लिखा है, वंदे मातरम लिखा है। जो वंदे मातरम जब हम पढ़ते हैं तो उसमें पूरा भारत का राष्ट्र शामिल हो जाता है।
गोखले ने सार्वभौमिक शिक्षा, सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा की मांग की थी, ये छोटा सा स्टेटमेंट है, याद रखिएगा। दयानंद सरस, स्वामी दयानंद का दयानंद एंग्लो वैदिक आंदोलन एक अन्य विकल्प था जिसने सामाजिक, धार्मिक, शैक्षिक सुधार का प्रयास किया। आर्य समाज और ब्रह्म समाज आंदोलन भी सामाजिक सुधार का प्रयास कर रहे थे। तो ये याद रख सकते हैं यहाँ पर हम कि स्वामी दयानंद का दयानंद एंग्लो वैदिक आंदोलन था एक, ठीक है। इसने क्या काम करा? इसने काम करा है सामाजिक, धार्मिक और शैक्षिक सुधार का काम करा है। आगे, सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या का स्वतंत्रोत्तर विकास, स्वतंत्रता के बाद इसका किस तरह से विकास हुआ? तो स्वतंत्रता के बाद इसका सही से विकास 1986 की एनईपी में हुआ था। भारत में एक विस्तृत नई शिक्षा नीति का सूत्रपात 1986 में हुआ। यह नीति शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में राष्ट्रीय अभिलाषाओं और मूल्यों को प्रतिबिंबित करती है। ये स्टेटमेंट है छोटे छोटे, याद रखना कि कौन सा बात किससे जुड़ी हुई है, कौन सी स्वामी विवेकानंद से जुड़ी हुई है, कौन सी आपकी बंकिम चंद्र चटर्जी से जुड़ी हुई है, कौन सी दयानंद सरस्वती से जुड़ी हुई है, कौन सी गोपाल कृष्ण गोखले से जुड़ी हुई है, कौन सी बात 1986 से जुड़ी हुई है और कौन सी बात आगे आने वाला एक स्टेटमेंट है एनसीएफ 2005 उससे जुड़ी हुई है। राष्ट्रीय एकीकरण अंतर्राष्ट्रीय समझ के बारे में हम बात करें, एकता और साहचर्य की भावना तब ही आता है जब लोगों को यह महसूस हो कि वे महत्वपूर्ण हैं। जब लोगों को लगेगा कि यार वो इम्पोर्टेंट है, उनकी वैल्यू है, तब एकता और सहचर्यता की भावना आती है। एकता मतलब सब यूनिटी के साथ काम करते हैं, सहचर्य मतलब एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं और उनकी आवाज़ भी किसी संप्रदाय, विचारधारा या अन्य संबंधी भेदभाव किए बिना सुनी जाती है। जब कोई बोल रहा होता है तो उसकी आप उसकी बात को मान सुनने के लिए आप ये नहीं देखते कि वह किस धर्म से है, किस जाति से, या उसकी गरीब है, अमीर है, छोटा है, बड़ा है, कैसा है, ठीक है। आप डायरेक्टली उसकी बात को सुन लेते हो, उसको इम्पोर्टेंस देते हो। राष्ट्रीय एकता और अखंडता के बीजारोपण के लिए सामाजिक वैज्ञानिक सशक्त विषय है। राष्ट्रीय एकता और अखंडता के लिए कौन सा विषय सबसे सही है? तो सामाजिक विज्ञान सबसे सही विषय है। यह विद्यार्थियों को राष्ट्रीय एकता के महत्व के प्रति संवेदित कर सकता है, मुद्दे के मुद्दे को ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य प्रदान कर सकता है और राष्ट्रीय एकता के प्रतीकों का मूल्य समझ सकता है। तो सामाजिक विज्ञान ये सब काम हमारे कर सकते हैं। राष्ट्रीय इतिहास तथा राष्ट्रीय भूगोल की शिक्षा छात्रों में देश से आत्मीयता की समझ का विकास करती है। ये चीज़ें आ जाती हैं एग्जाम में कि छात्रों छात्रों देश की आम देश से आत्मीयता की समझ का विकास कौन कौन से विषय कर सकते हैं। तो राष्ट्र का इतिहास और राष्ट्र का भूगोल, ये दोनों सब्जेक्ट ऐसे हैं जिससे छात्रों में देश से आत्मीयता की समझ का विकास होता है। ठीक, आगे बात करेंगे सामाजिक विज्ञान में छात्रों के मस्तिष्क में ऐसे बेहतर विश्व जिसमें लोग मानवता के समक्ष खड़ी चुनौतियों का मिलकर सामना करते हैं और अन्य दूसरों की परवाह करते हैं, स्थापना कर सकने की सामर्थ्य है। सामाजिक विज्ञान का मतलब क्या है? सामाजिक विज्ञान के मतलब है कि छात्रों का मस्तिष्क इस तरह से डिजाइन करो ताकि वे बेहतर विश्व को बनाने में काम करें, मानवता की उन्नति के बारे में काम करें, कभी भी कोई समस्या आए तो उसके लिए खड़े रहें, दूसरे लोगों के बारे में चिंता करें, उसकी परवाह करें।
ठीक, तो ये सारे सामाजिक विज्ञान में आ जाएंगे। धर्मनिरपेक्षता और सांप्रदायिकता। भारतीय संविधान ये स्पष्ट रूप से अभिव्यक्त करता है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र रहेगा, और बिल्कुल है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है जिसमें हर धर्म के लोग, हर धर्म, जाति, संस्कृति के लोग साथ में रहते हैं। लेकिन धर्मनिरपेक्षता और कहीं स्थित धर्मनिरपेक्षता से इस प्रकार भिन्न है कि सभी धर्मों से समान दूरी बनाए रखने की बजाय ये सभी धर्मों से समान व्यवहार करता है। बिल्कुल ठीक बात है। भारतीय धर्मनिरपेक्षता अधार्मिक नहीं है। देखो, धर्मनिरपेक्षता के दो मतलब निकल सकते हैं। एक ऐसा कि भारत धर्मनिरपेक्ष राज्य है, मतलब उसे किसी भी धर्म से कोई भी मतलब नहीं है। और दूसरा यह है कि भारत धर्मनिरपेक्ष राज्य है जिसे हर धर्म के लोग, जो हर धर्म के लोगों के साथ समान रूप से व्यवहार करता है। ठीक, तो दो प्रकार की धर्मनिरपेक्षता हुई। तो भारत दूसरा वाला धर्मनिरपेक्ष है कि धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र तो है, मतलब किसी एक धर्म के बारे में तो बात नहीं की जाएगी, लेकिन सभी धर्म को समानता दी जाएगी। ठीक, तो ये है भारत की विशेषता। सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या पर उपाक्षित परिप्रेक्ष्य का प्रभाव देखते हैं। उपाक्षित परिप्रेक्ष्य क्या मतलब? उपाक्षित मीन्स ऐसे लोग जिनसे समाज, जिन्हें समाज से हटा दिया जाता है या समाज से अलग रख दिया जाता है, इन लोगों को बोलते हैं सब अल्टर्न। सब अल्टर्न से संबोधित किया जाता है इन लोगों को। ठीक है, मार्क्सवाद, मार्क्सवादी विचारधारा के हैं। समाज और इतिहास में अभि अभिजात वर्ग से असंबद्ध लोगों की भूमिका की खोज प्रारंभ में नहीं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको बस ये याद रखना है कि जो उपाक्षित वर्ग के लोग हैं उन्हें सब अल्टर्न नाम से संबोधित किया गया। उपाश्रित परिप्रेक्ष्य अपनी दृष्टि से इतिहास को देखता है तथा ब्रिटिश या राष्ट्रवादी इतिहासकारों द्वारा लिखित पक्षपातपूर्ण इतिहास को सुधार करने का उद्देश्य रखता है या प्रभुत्व परिधीनता के संबंधों का अध्ययन करने की कोशिश करता है। ये परिप्रेक्ष्य ये देखता है कि जिन लोगों के साथ पहले कुछ हुआ, कुछ पक्षपात हुआ, उस पक्षपात को अब सुधार सुधारा जाए इतिहास से साला, इतिहास से क्या कहते हैं, सीख लेकर। संताल विद्रोह, चंपारण विद्रोह और बारडोली विद्रोह, ये कुछ किसान आंदोलन है जिसमें संताल विद्रोह, चंपारण सत्याग्रह और बारडोली का सत्याग्रह, एज इनका डेट याद रखिएगा। यद्यपि परिभाषा के अनुसार सब अल्टर्न, यहाँ पर सेम डे अच्छी डेफिनेशन दी हुई है। सब अल्टर्न वे हैं जिनकी आवाज़ मौन है तथा उनके परिप्रेक्ष्य पर अधिक ध्यान दिया जाता है। यदि हम उपाक्षित दृष्टिकोण को छोड़ देते हैं तो छात्रों को इस परिप्रेक्ष्य से संबंधित करने में असफल होते हैं, तो हमारी समाज के प्रति समझ अधूरी ही रह जाएगी। यानी कि अगर हम इन लोगों को छोड़ दें तो समाज के प्रति जो हमारी दृष्टिकोण है वो अधूरा रह जाएगा, वो सही से नहीं बन पाएगा। ये लिखा हुआ है कि साक्षरता दर किस तरह से है, अंडमान निकोबार में सबसे ज़्यादा है, फिर आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सभी राज्यों को लिखा हुआ है। ये पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत पुराना डाटा है, 2011 की जनगणना के हिसाब से है ये, तो बहुत पुराना हो गया। हमारी कुल जनसंख्या का लगभग आधा महिलाओं का है, बिल्कुल ठीक है, आधा से थोड़ा बहुत कम है, लगभग आधा है।
पिछड़ी जातियों को उनकी तार्किक और विवेचनात्मक सोच और विचारधारा का प्रयोग कर ऊपर उठाने की चेष्टाओं को शक्ति प्रदान करना है, आज की मांग बन चुकी है। मतलब पिछड़ी जातियों को आगे लेकर आना ये आज की मांग है। अनुसूचित जाति, जनजाति सभी वर्ग के लोगों का मतलब सभी को समान अधिकार मिलना चाहिए, किसी में किसी तरह की भेदभाव नहीं होना चाहिए। अनुसूचित जाति जनजाति लिखी हुई है, कहाँ पर कितनी कितनी पाई जाती हैं। सामाजिक परिवर्तन की क्रांति को आगे ले जाने के लिए शिक्षा एक प्रबल हथियार है, शिक्षा एक वेपन की तरह है एजुकेशन। अधिकांश जातियों की अपनी भाषा है, ये तो नॉर्मल है, इसे हमने पहले भी पढ़ा है कि सब बहुत सारी जनजातियां जिनकी अपनी भाषा है, लेकिन वो सिर्फ बोलते हैं, वो लिख लिखते वगैरह नहीं है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति का कथन है, 1986 का स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है ये क्योंकि एन ई पी 1986 का है। पाठ्यक्रम शिक्षा के प्रत्येक स्तर पर जनजातीय लोगों की संबंध, संस्कृति, पहचान और विपुल सृजनात्मक प्रतिभा के प्रति चेतना निर्माण की रचना करेगा। पाठ्यक्रम शिक्षा इस तरह से होगी जिससे हर जनजाति की संस्कृति, पहचान और उनकी सृजनात्मक प्रतिभा के बारे में लोगों को पता चले। अगर शायद आपने को पता होगा कि एक जनजाति जो पाताल लोक में रहती है, पाताल लोक, ठीक है। पाताल लोक का मतलब क्या कि वो जनजाति एक इतनी नीचे जगह पर रहती है कि वहाँ पर ऐसा लग, वहाँ पर सूरज की रोशनी सिर्फ दोपहर में ही आ पाती है, ना सुबह आ पाती ना ही शाम के आ पाती है, वो बहुत ही अंदर रहती है ज़मीन के अंदर, ठीक है। तो उस जनजाति को पाताल लोक की जनजाति बोलते हैं, उनका नाम याद नहीं आ रहा मुझे। तो हमारी बुक में, उस हिंदी के बुक में उस, उसका चैप्टर था पाताल लोक, जिसमें उनकी जनजाति के बारे में, उनकी संस्कृति के बारे में, वो त्यौहार कैसे मनाते हैं, वो लोग खेती कैसे करते हैं, वहाँ पर बिजली पानी की क्या व्यवस्था है, वो लोग अलग अलग मुसीबतों से खुद को कैसे बचाते हैं, वहाँ पर रीति रिवाज वगैरह किस तरह के चलते हैं, इन सब के बारे में बताया गया। तो पाठ्यक्रम में ऐसी चीज़ों को शामिल किया जाएगा ताकि इन लोगों को लगे कि जनजातीय लोग जब पढ़ें तो उन्हें लगे कि हमारी ही बात चल रही है इसमें, वो अपने आप को फिर महत्वपूर्ण महसूस करेंगे। सामाजिक विज्ञान पर अंतर्राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य। हम वैश्वीकरण के युग में जी रहे हैं। हम किस युग में जी रहे हैं? वैश्वीकरण के युग में जी रहे हैं। वर्तमान युग में दुनिया के देश और उनके लोग परस्पर संबंध और निर्भर हैं, सभी लोग एक दूसरे से पर निर्भर हैं, ये तो नॉर्मल बात हुई। आधुनिक युग में मानव विकास, जीवन की गुणवत्ता और मानव अधिकार भी वैश्विक निहितार्थ अर्जित कर चुके हैं। विश्व के एक भाग के विकास होने पर अन्य भाग प्रभावित होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। अगर वर्ल्ड का एक जगह भी कुछ डेवलपमेंट हो रहा होता है तो लोग उससे प्रभावित हो रहे होते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें अदर कंट्रीज़ की, अमेरिका, चाइना, रशिया, अगर इनमें कुछ भी नया डेवलप होता है तो उसका प्रभाव हमारी कंट्री पर ही पड़ेगा। इतिहास में वर्तमान और भूतकाल का अनुसंधान। इतिहास में क्या होता है, ये बहुत बढ़िया बात लिखी हुई है यहाँ पर।
इतिहास में लिखा होता है वर्तमान और भूतकाल का अनुसंधान। भूगोल में क्या होता है? मुख्य प्रक्रियाएं, लोगों के बीच के परस्पर संबंधों, पर्यावरण और संसाधन, ऐतिहासिक व्याख्यान कौशल, स्थानीय, राष्ट्रीय और वैश्विक मानदंडों के विषय के आधार पर विवेचनात्मक विश्लेषण होगा। संवैधानिक मूल्यों पर आधारित मानव और एक मिनट थोड़ा गड़बड़ है, मानव अधिकार और पर्यावरणीय संबंधों के परीक्षण कौशल को सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या के अवयवों में शामिल किया गया है। ठीक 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 ठीक, अब बताता हूँ मैं आपको, क्लियर करता हूँ ये क्या है। ये बुक्स थोड़ी पहले पढ़ी हुई थी ना, तो माइंड से थोड़ी उतर गई कि इसमें क्या लिखा है क्या नहीं लिखा, बताता हूँ। यहाँ पर बताया गया है कि सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या में किस किस को शामिल किया गया है। सामाजिक विज्ञान की पाठ्यचर्या में इतिहास के वर्तमान और भूगोल का अनुसंधान शामिल किया गया है। भूगोल की जो प्रमुख प्रक्रियाएं हैं वो शामिल है। लोगों के बीच के परस्पर संबंध, पर्यावरण और संसाधन, ऐतिहासिक व्याख्यान कौशल, राष्ट्रीय, स्थानीय, राष्ट्रीय, वैश्विक मानदंडों पर विकास, विषयों पर विवेचनात्मक विश्लेषण, ये सारी चीज़ें हैं। ये सारी चीज़ें सामाजिक विज्ञान की पाठ्यचर्या के अवयवों के रूप में शामिल की गई हैं। तो यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, इनमें से कोई सी तीन उठा के दे देगा और चौथी कुछ और ला देगा और पूछेगा कि इसमें से कौन कौन सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या के अवयवों में शामिल है या फिर कौन सा नहीं है। इस तरह से यहाँ पर ये तो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ऊपर वाला यहाँ से इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम योजना 2005 के अनुसार सामाजिक विज्ञान का यह उत्तरदायित्व है। क्या है कि विद्यार्थियों में मानवीय मूल्यों जैसे स्वतंत्रता, विश्वास, पारस्परिक आदर के प्रति एक प्रभावशाली समझ का निर्माण करें और उनमें विवेचनात्मक, नैतिक और मानसिक ऊर्जा का निर्माण कर उन्हें ऐसी सामाजिक शक्तियां जो इन मूल्यों के लिए खतरा है के प्रति सावधान बनाएं। तो ये हो गया सामाजिक विज्ञान का एक उद्देश्य। क्या हो गया कि बच्चों के अंदर पहले तो कुछ मानवीय मूल्यों का विकास हो और कुछ ऐसी सामाजिक शक्तियां जो इन सामाजिक मूल्यों के लिए खतरा हैं, जैसे कि आपका आतंकवाद हो गया, नक्सलवाद हो गया, इनके प्रति उन्हें सावधान करना है। ये स्टेटमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राजनीतिक शास्त्र, नागरिक शास्त्र के बदले राजनीति विज्ञान के प्रयोग का सुझाव दिया जाता है। ठीक, बाकी ये इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। उच्च प्राथमिक अवस्था पर भारत के विभिन्न भागों और विश्व के अन्य भागों में हुए विकास या घटनाओं का वर्गीकृत विवरण इतिहास रखेगा। स्थानिक से वैश्विक पर्यावरण और संसाधनों के विभिन्न स्तरीय विकास संबंधी सरोकारों के मुद्दों पर संतुलित परिप्रेक्ष्य के विकास में भूगोल सहायक होगा। इतिहास क्या रखेगा कि भारत के विभिन्न भागों और विश्व के अन्य भागों में किस तरह का विकास हुआ, किस तरह की घटनाएं हुई, इसका विवरण इतिहास रखेगा। स्थानीय से वैश्विक पर्यावरण और संसाधनों के विभिन्न स्तरीय विकास संबंधी सरोकार के जो मुद्दे हैं ये सारे भूगोल में रखेंगे।
राजनीति विज्ञान में विद्यार्थियों का स्थानीय, प्रादेशिक, केंद्रीय स्तर की प्रशासन प्रक्रिया, गठन और प्रजातांत्रिक प्रक्रियाओं में प्रतिभागिता से परिचित होगा। ये सारी चीज़ें राजनीति विज्ञान में रखी जाएंगी। अर्थशास्त्र में परिवार, बाजार, प्रदेश अवलोकन करने, इन सबको अवलोकन करने की योग क्षमता प्रदान की जाएगी। ठीक है, तो ये सारे, ये कह सकते हैं, ये एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है जो जिसमें बताया गया है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सा सब्जेक्ट किन किन पॉइंट्स को इंक्लूड करके रखेगा। इतिहास कैसे रखेगा, पर्यावरण सॉरी राजनीति कैसे रखेगा, भूगोल कैसे रखेगा और अर्थशास्त्र कैसे रखेगा। चलिए, यूनिट कंप्लीट होती है। सारांश है, सारांश आप पढ़िएगा, हर एक यूनिट का इंपॉर्टेंट है, मतलब इससे आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। कहीं पर डाउट रहता है तो आप उसके लिए कमेंट कर सकते हैं। एक डाउट डाउट एक वो बना हुआ, एक ग्रुप बना हुआ है DSSSB Discussion group नाम से, उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा और वहाँ पे आप CDP के डाउट मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हो। कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्लास ज्वाइन करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।